होने वाला है न्यूजीलैंड और बांग्लादेश के बीच। ये मैच ग्रैंड लीग के लिए बहुत बेहतर है, तो किसी को क्या करना है, वीडियो को स्किप नहीं करना यार, पूरी वीडियो को ध्यान से एंड तक देख लेना। इतनी बढ़िया जानकारी लाया हूं, हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल लाया हूं, पिच के बारे में लाया हूं। मतलब अगर आप पूरी डिटेल आप ध्यान से देख लेते हैं तो ग्रैंड लीग आप विन कर सकते हैं यार। ये मैच ग्रैंड लीग वाला मैच है, तो आपको क्या करना है, इस मैच को अगर जैकपॉट बनाना है, विन करना है, बेहतर विनिंग करनी है, पूरी वीडियो को ध्यान से देख लेना, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। इतनी बढ़िया जानकारी लाया हूं हर एक प्लेयर के बारे में। चलते हैं दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको क्या करना है, सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना है। जो लोग चैनल पे पहली बार है, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर लेना है। दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे सबसे पहले पिच रिपोर्ट की। उससे पहले दोस्तों कुछ डिटेल्स होती है, जैसे दोस्तों फाइनल पिच रिपोर्ट होती है, जो फाइनल टीम्स होती है, कुछ ऐसी चीजें होती है, इंजरी वगैरह प्लेयर्स नहीं खेलेगा या खेलेगा, नया प्लेयर खेलता है, सारी चीजें मैं कहां बताता हूं, अपने Telegram Channel पे। अगर आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हैं। तो सभी लोग जाओ फटाफट से Telegram Channel को ज्वाइन कर लो। ज्वाइन कैसे करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, फर्स्ट कमेंट में पिन करा हुआ लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके सिंपली लिंक पे क्लिक करके आप सभी को Telegram Channel से जुड़ जाना। उससे पहले एक बेहतर चीज है, जी हाँ दोस्तों, इसमें वीडियो में गिवअवे भी चल रहा है, बस आपको एक कमेंट करनी है, फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट के लिए भी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगले वीडियो में आप विनर बन सकते हैं। बाकी अभी भी मौका है, आपको एक बेस्ट कमेंट करना है। सिर्फ 500 लाइक का टारगेट रखा हूं, सिर्फ 500। तो उम्मीद है सभी लोग 500 लाइक आराम से कर देंगे। चलते हैं दोस्तों डायरेक्ट हम पिच रिपोर्ट को लेके बात करेंगे। यहां से आपको जो भी वीडियो देखनी है वहां पे ध्यान से देखना है, कुछ भी स्किप नहीं करना है। हर एक चीज आपको डिटेल में समझा दूंगा, कोशिश करूंगा कि आपकी इस मैच की बेहतर विनिंग्स हो। जी हाँ दोस्तों, यही कोशिश रहेगी हमारी। तो चलते हैं दोस्तों पिच के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। मैच होने वाला है MA Chidambaram stadium Chennai में। आपको याद होगा यहीं पे इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का मैच हुआ था, जो वर्ल्ड कप का मैच हुआ था। कैसी पिच थी, बहुत स्लो पिच थी। जी हाँ दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स नहीं खेल पाए, शुरुआत में ही इंडिया के 3 विकेट गिरे, लेकिन केएल राहुल और विराट कोहली की उस मैच में तारीफ करनी होगी, बेहतर किया। देखिए 23 मैच में 14 पहले बैटिंग करने वाली टीम ने, 9 बाद में बैटिंग करने वाली टीम ने जीते। फर्स्ट इनिंग का average score, highest score, lowest score देख सकते हैं। यहाँ पे जो भी टीम टॉस जीतेगी उम्मीद है पहले बैटिंग ही करेगी, जिस तरह से वहां पे पैट कमिंस ने पहले बैटिंग ली थी। हालांकि दोस्तों पैट कमिंस यानी कि ऑस्ट्रेलिया मैच हार गई, लेकिन जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले बैटिंग ही करेगी। बाकी स्कोरिंग पैटर्न आप देख सकते हैं, 200 से कम, 200 से 249 के बीच, 9 बार 250 से 299, 3 बार स्कोर 300 से ज्यादा भी बना है। बाकी दोस्तों ये जो पिच है यहाँ पे बहुत ज्यादा टर्न होता है, जैसा कि आपने देखा रविंद्र जडेजा ने 3 विकेट लिए, रविचंद्रन अश्विन ने विकेट लिया, कुलदीप यादव ने विकेट लिए। तो यहाँ पे दोस्तों स्पिनर्स को बहुत ज्यादा हेल्प मिलती है, जिस तरह से दोस्तों रविंद्र जडेजा विकेट ले रहे थे। और इन दोनों टीमों में स्पिनर्स भरे पड़े हैं, रचिन रविंद्रा, मिचेल सेंटनर, ईश सोढ़ी भी खेल सकते हैं। उसके बाद इधर से मेहदी हसन मिराज, शाकिब अल हसन दोस्तों महमूदुल्लाह अगर खेलते हैं वो भी बॉलिंग कर सकते हैं। तो दोनों टीमों में बहुत सारे स्पिनर्स हैं, मैच में मजा आएगा और ग्रैंड लीग वाला मैच है, इसीलिए मैंने पहले ही कह दिया। चलते हैं दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे जो एमए चिदम्बरम स्टेडियम में मैचेस हुए रिसेंट के, उनकी हम डिटेल ध्यान से देखेंगे। ये चीज अगर हम समझ गए तो हम बहुत बेहतर कर लेंगे इस मैच में। देखिए 269 पे 10 ऑस्ट्रेलिया ने की, इंडिया ने 248 पे ऑल आउट, यानी कि विकेट 20 के 20 गिरे, ठीक है। लो स्कोरिंग मैच भी हुआ। 20 विकेट गिरे, 7 पेसर्स को, 11 विकेट स्पिनर्स को मिले, यानी कि स्पिनर्स अच्छा कर रहे हैं। 287 पे 8 के इंडिया ने, वेस्टइंडीज ने 291 किए। यहाँ पे फास्ट बॉलर्स को 9 विकेट, स्पिन को कोई विकेट नहीं मिला। यहाँ पे 16 विकेट गिरे, 10 विकेट पेसर्स को, 6 विकेट स्पिनर, मतलब 15-16 विकेट एवरेज गिर रहे हैं यहाँ पे, तो बॉलर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो रहे हैं। बाकी दोस्तों फास्ट बॉलर्स को देख सकते हैं, 17 विकेट गिरे, 299, 264। यहाँ पे दोस्तों 4 में 63 विकेट गिरे, 37 पेसर्स को, 21 स्पिनर्स को भी मिले। बाकी दोस्तों ये जो ट्रैक है स्लो ट्रैक है, यहाँ पे मैं बता रहा हूँ जो है स्पिनर्स अच्छा करेंगे, बेहतर करेंगे, पेसर्स से ज्यादा विकेट देते दिख सकते हैं। अब जो लास्ट इसी वर्ल्ड कप का मैच हुआ उसको आप देख लें, 199 किए यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया ने, ऑल आउट हो गए। 201 पे 4 विकेट देके इंडिया ने मैच को जीत लिया 41 ओवर में ही। स्पिन को 6 विकेट, पेसर्स को यहाँ पे मिले 8 विकेट। यहाँ पे एक चीज और मैं बेहतर बता देता हूँ, सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स को एडम ज़ेम्पा, यानी कि एडम ज़ेम्पा स्पिनर थे, ग्लेन मैक्सवेल थे, तो कोई विकेट नहीं मिला। विकेट मिले 3 हेजलवुड को, 1 मिचेल स्टार्क को, ठीक है। फर्स्ट इनिंग में बाकी रविंद्र जडेजा को विकेट मिले जो 10 विकेट हुए, और रविचंद्रन अश्विन और कुलदीप यादव, इन प्लेयर्स को विकेट मिले। तो स्पिनर्स को फर्स्ट इनिंग में विकेट मिले, सेकंड इनिंग में स्पिनर्स को विकेट नहीं मिले। तो ये कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी है, दिमाग में रखनी है, फोकस रखना है, तभी आप बेहतर कर पाएंगे, ठीक है। जो चीज मैं बता रहा हूँ, बोल रहा हूँ, कोई कई चीजें यहाँ पे लिखी नहीं है, लेकिन हमने आपको बताई है किसको विकेट मिले फर्स्ट इनिंग में, किसको सेकंड इनिंग में, तो आपको फोकस रखना है। बाकी जो फाइनल पिच रिपोर्ट होगी, क्योंकि दोस्तों जो मैच है वो अदर अदर पिच पे होंगे, मतलब पिच थोड़ी अलग होगी। जो ये मैच हुआ है दूसरी पिच पे, अगला मैच वर्ल्ड कप का होगा वो दूसरी पिच पे, सेम ग्राउंड होगा, पिच दूसरी होगी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, टेलीग्राम से जाके जुड़ जाना है। जो फाइनल जानकारी होगी, जो फाइनल पिच रिपोर्ट होगी, वो आपको वहां पे मैं बता दूंगा, कोशिश करूंगा बेहतर तरीके से वहां पे समझाऊंगा। तो सभी को टेलीग्राम से जाके जरूर जुड़ जाना, ये बिल्कुल भी मिस नहीं करना है आपको। अब दोस्तों यहाँ पे हम बात करेंगे सबसे पहले हमारी जो टीम का स्ट्रक्चर होगा वो किस तरह का हो सकता है। देखिए आपको बहुत ही अलग, बहुत ही यूनिक स्ट्रक्चर दिखेगा इस मैच में इस टीम का, क्योंकि दोस्तों जो टीम मैं बना रहा हूं वो थोड़ी अलग बना रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास जो ऑप्शन है वो ऑलराउंडर सेक्शन में ज्यादा बेहतर दिख रहे हैं, तो मैं उनके साथ जा रहा हूं। आप देख रहे हैं सिर्फ मैंने एक विकेट कीपर लिया है।
हमने 2 बैटर्स लिए, 5 ऑलराउंडर्स में ले रहा हूं, रीजन बता चुका हूं, लो स्कोरिंग मैच होगा तो ऑलराउंडर्स तक बैटिंग भी जाएगी, वो बॉलिंग भी करने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे 3 हमने बॉलर्स लिए हैं। तो कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर बनाया। अब यहाँ पे कौन कौन से प्लेयर हमारी टीम में हो सकते हैं, जी हाँ दोस्तों, हर एक प्लेयर का स्टैट्स देखेंगे, कब कौन सा प्लेयर बेहतर करता है, कौन फर्स्ट इनिंग में बेहतर करता है, सेकेंड इनिंग, हर एक की जानकारी लेने के बाद हम यहाँ पे प्लेयर्स को रखेंगे। तो चलते हैं दोस्तों। उससे पहले दोस्तों अगर आपको एक बेस्ट फैंटेसी ऐप चाहिए, आपको नहीं मिल रहा है, जहां पे आपको डिपॉजिट पे कोई भी जीएसटी ना देना पड़े, आप जाइए तुरंत स्पोर्ट्सबाजी ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में पिन करा हुआ मिल जाएगा। आप डाउनलोड क्यों करना है, क्योंकि यहाँ पे डिपॉजिट पे आपको कोई भी जीएसटी नहीं देनी। पहले डिपॉजिट पे आपको यहाँ पे मिल रहा है 25,000 की लीग बिल्कुल फ्री, यानी कि 25,000 की जो लीग है उसको बिल्कुल फ्री आप खेल सकते हैं यहाँ पे, अगर आपका मिनिमम डिपॉजिट 100 रुपए होता है। दूसरी बात, यहाँ पे एक लीडर बोर्ड चल रहा है 30 लाख का डिपॉजिटर्स के लिए। अगर आप अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करते हैं, डिपॉजिट करते हैं, तो आपकी रैंक बन आती है, तो यहाँ से आप फ्री में 5 लाख विन कर सकते हैं, ये एक फायदा है। दूसरी, यहाँ पे लीग्स बहुत बेहतर है, 3 लाख की आपको मेगा ग्रैंड लीग मिलेगी, बहुत सस्ती head to head 3 member 4 member league मिलेगी, कंपटीशन है ही नहीं, जीतने के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं स्पोर्ट्सबाजी के, और मैं खुद यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ। बाकी आगे चलते हैं दोस्तों, देख लेते हैं यहाँ पे और भी फीचर्स हैं। जैसे मान लीजिए आप टीम बना के अच्छा नहीं कर पा रहे और लाइव मैच आप देख रहे हैं, आपको लग रहा है ये जो टीम है ये 300 से कम स्कोर बनाएगी या 300 से ज्यादा बनाएगी, ये प्लेयर 50 रन करेगा, 50 से पहले आउट होगा, ये अगर आप लाइव प्रेडिक्ट करते रहते हैं तो तुरंत स्पोर्ट्सबाजी को डाउनलोड कर लो और यहाँ पे अपने ट्रू फॉल्स में प्रेडिक्शन देना स्टार्ट कर दो। आसानी से आप बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे होते हैं, कौन सी टीम जीतेगी, ट्रू या फॉल्स बताना है। बाकी दोस्तों यहाँ पे जैसे दिया हुआ है रचिन रविंद्र 50 प्लस स्कोर करेंगे तो ट्रू या फॉल्स आपको बताना है, ठीक है। ये सारी चीजें यहाँ पे करनी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप किसी प्लेयर को भी लेके बता सकते हैं कि हाँ ये अपने एवरेज फैंटेसी पॉइंट से ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। जी हाँ दोस्तों, किसी प्लेयर को सिलेक्ट करके आप बता सकते हैं, ये भी यहाँ पे एक फीचर है। तो बढ़िया फीचर्स हैं, अगर टीम बना के अच्छा नहीं कर पा रहे तो यहाँ से कमा सकते हैं। सभी लोग जाओ स्पोर्ट्सबाजी को आप लोग डाउनलोड करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में पिन करा हुआ मिल जाएगा, बेहतर है। अब दोस्तों यहाँ पे हम बात कर लेते हैं सबसे पहले बांग्लादेश की प्रोबेबली प्लेइंग 11 को लेकर, जो कि आपको एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में दिख जाएगी। यहाँ पे दोस्तों तांजीद हसन और लिटन दास आपको ओपनिंग करते दिखेंगे। एक चेंज हो सकता है क्योंकि तांजीद हसन जो है वो लगातार फ्लॉप हो रहे हैं। एक इनके पास एक्सपेक्टेड चेंज है जो मैं बता देता हूं। टीम चाहेगी अगर तो मेहदी हसन मिराज जो कि ओपनिंग करते हैं ओपनिंग में चले जाएंगे, तांजीद हसन को टीम बाहर करेगी और फिर महमदुल्लाह को फिर से टीम में लेके आ जाएगी और मेहदी हसन भी खेलेंगे, ठीक है। ये चेंज हो सकता है जो मैंने बता दिया। बाकी नजमुल हसन शांतो 3 नंबर, साकिब अल हसन 4 नंबर, फिर मेहदी हसन यहाँ पे 5 नंबर पे हो जाएंगे, तौहीद हृदय 6 नंबर पे, मुशफिकुर रहीम, ये हो जाएगा। बाकी अभी के लिए मेहदी हसन, तास्किन अहमद, शोरीफुल इस्लाम, मुस्ताफिजुर रहमान, ये प्रोबेबली प्लेइंग 11 होगी एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में। जो एक्सपेक्टेड चेंज हो सकता है वो मैं बता दूंगा। शुरुआत में पावर प्ले में आपको मुस्ताफिजुर रहमान और तास्किन अहमद। बाकी तास्किन अहमद पहला ओवर लेके आएंगे। मुस्ताफिजुर रहमान, शोरफुल इस्लाम भी नई गेंद से बॉलिंग करते हैं। बाकी इंग्लैंड के सामने जॉनी बेयरस्टो को मुस्ताफिजुर रहमान ने आउट किया था वार्म अप गेम में, इसीलिए इनको गेंद दी गई थी, ठीक है। बाकी अच्छी गेंदबाजी करी मुस्ताफिजुर रहमान। तो ये तीनों बॉलर्स आपको पावर प्ले में बॉलिंग करते दिखेंगे। डेथ में आपको कंफर्म मुस्ताफिजुर रहमान दिखेंगे और तास्किन अहमद दिखेंगे। इनके जो स्पिन बॉलर है वो मेहदी हसन इस समय बहुत तगड़ी बॉलिंग कर रहे हैं, शाकिब अल हसन जो तगड़े बॉलर है, मेहदी हसन मिराज। ये इनके पास तीन स्पिन बॉलर्स हैं। चौथे में अगर महमूदुल्लाह आते हैं तो वो भी बॉलिंग कर सकते हैं, वो भी ऑफ ब्रेक बॉलिंग करते हैं। देखिए ऑफ ब्रेक पहले से ही दो है, एक मेहदी हसन, एक मेहदी हसन मिराज। उसके बाद अगर महमूदुल्लाह आते हैं तो वो भी ऑफ ब्रेक कर सकते हैं। बाकी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है शाकिब अल हसन। ये कुछ चीजें जो कि इंपॉर्टेंट है आपको मैंने बता दिया। अब चलते हैं, तो सबसे पहले हम बात कर रहे थे तांजीद हसन की। तो 5% सिलेक्शन है, रीजन आप देख सकते हैं, 7 मैच खेले सिर्फ 6 का एवरेज है, 3 मैच हेड टू हेड में 10 का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म में कुछ नहीं कर रहे हैं, मतलब कुछ कर ही नहीं पा रहे हैं। ग्रैंड लीग की अगर आप 6 7 8 टीमें बना रहे हैं तो एक दो टीमों में ट्राई कर लें, एक टीम में ट्राई करना। बाकी मैं कहूंगा आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं, सेफ टीम में बिल्कुल मत रखना। और ग्रैंड लीग की अगर ज्यादा टीमें बना रहे रखना तो कैप्टन बना लेना। मान लीजिए अगर परफॉर्मेंस देगा 80-90 रन की, क्योंकि टीम बैक कर रही तो अच्छे प्लेयर खेल सकते हैं। अगर आप रख रहे हैं तो कैप्टन बना लेना, ठीक है। अब 5% सिलेक्शन है तो कैप्टन कितने लोग अगर 80-85 यानी कि 100 कुछ या 120-30 रन की इनिंग खेल दी तो आपकी टीम एक तरफा हो जाएगी, ये चीज ध्यान रख लेना। लिटन दास 40% सिलेक्शन है, लास्ट मैच अच्छा करके आए, 76 रन करें। लेकिन दोस्तों एक चीज मैं बता रहा हूं, एक तो रिसेंट फॉर्म इनकी अच्छी नहीं है, दूसरे 8 मैचों में 7 का एवरेज न्यूजीलैंड के सामने कभी चलते ही नहीं है, बहुत ही रेयर चांस है लिटन दास परफॉर्मेंस कर जाए। बाकी यार इनका जो ढाका के पीछे उस पर भी एवरेज अच्छा नहीं है और वो भी ऐसी ही स्लो पीछे चेन्नई की तरह, तो इनको बहुत मुश्किल है चलना। 79 मैचों में 32 का एवरेज, प्लेयर बेहतर है लेकिन रिसेंट फॉर्म भी अच्छी नहीं, स्लो पिच पे नहीं चलते हैं, कोई भी रीजन नहीं बनना है इनको अपनी टीम में रखें। बाकी ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हैं, अच्छे प्लेयर है, तो मैं इनको भी ड्रॉप करके चल रहा हूं। नजमुल हुसैन शांटो 64% सिलेक्शन है, एक मैच खेला है इन्होंने हेड टू हेड में 76 रन करे हैं जो कि रिसेंट में खेला है। 59 not out, 104, 89, ये सारी चीजें 32 और बाकी 32 का एवरेज। अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं नजमुल हसन शांटो को भी अपनी टीम में नहीं ले रहा हूं, ड्रॉप करके चला हूं, क्योंकि दोस्तों बहुत ही मुश्किल है नजमुल हसन शांटो परफॉर्म करे, बहुत ज्यादा 10 से 15 या 20 रन का परफॉर्मेंस दे सकते हैं। मुझे नहीं लगता कि इस मैच में नजमुल हसन शांटो परफॉर्मेंस देंगे, तो मैं नजमुल हसन शांटो को अपनी टीम से ड्रॉप करके चल रहा हूं। जी हाँ दोस्तों, मैं ये रिस्क ले रहा हूं। बाकी आप स्टेट्स देख सकते हैं, आप इसको स्क्रीनशॉट करके खुद से भी टीम बना सकते हैं, लेकिन मेरी टीम में नजमुल हसन शांटो नहीं हुए क्योंकि ये नहीं चलने वाले।
आगे चलते हैं दोस्तों, बात कर लेते हैं शाकिब अल हसन की। 89% सिलेक्शन है यार, इनका एक प्लस पॉइंट है, पूरे 10 ओवर करते हैं, विकेट्स लेके जाते हैं और 4 या 5 नंबर जहां पे बैटिंग करते हैं कुछ ना कुछ स्कोर करके जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, नंबर 1 ऑलराउंडर है, हमारी टीम में कंफर्म होंगे, टीम के कैप्टन होंगे, सेफ कैप्टन के सबसे बेहतर ऑप्शन है। रचिन रविंद्र उतने बेहतर ऑप्शन नहीं जितने बेहतर शाकिब अल हसन है। बाकी ज्यादा लोग कैप्टन कर रहे हैं रचिन रविंद्र को, लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप जाइए तो आप शाकिब अल हसन को ही अपनी टीम में कैप्टन करना। दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं इनकी रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं, 37 विकेट देख सकते हैं, 31 का एवरेज, 22 मैच में अच्छी खासी विकेट है न्यूजीलैंड के सामने, 312 विकेट है, 37 का एवरेज। हमारी टीम के कैप्टन शाकिब अल हसन ही होंगे, बाकी वाइस कैप्टन मैं रचिन रविंद्र को कर सकता हूँ। मेहदी हसन मिराज, इनका देख सकते हैं 81% सिलेक्शन। जिस तरह से मैंने कहा है कि अगर टीम तांजीद हसन को नहीं खिलाती है तो इनको ओपनिंग में खिलाया जा सकता है, और ये जब जब ओपनिंग में खेले तो पावर प्ले में बहुत बेहतर बैटिंग करते हैं और 10 ओवर्स में ये 30 से 35 रन कर लेते हैं, फिर उस स्कोर को बड़ा भी करते हैं। कई बार शतक 112 भी रिसेंट एशिया कप में ही किया था मुल्तान के बीच में। तो ठीक ठाक बेहतर प्लेयर है, ये आपकी टीम में कंफर्म होने चाहिए। ग्रैंड लीग की टीम्स में आप कैप्टन बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये अच्छे ऑप्शन है, आपकी टीम में कंफर्म रहने चाहिए। जो मैंने चीजें बताई कि ये बड़ी इनिंग खेल सकते हैं, मैक्सिमम पॉइंट देने वाले प्लेयर बन सकते हैं, जिस तरह से मैंने कहा ओपनिंग कर सकते हैं। और सामने दोस्तों इनके डेवन कॉनवे और टॉम लेथम, यानी कि आप एक बॉलर है तो सामने लेफ्ट हैंडर्स भी हैं, तो ये अच्छा कर सकते हैं। 94 विकेट है 84 गेंदों में मैचों में, ये हमारी टीम में होंगे। मुशफिकुर रहीम 18% सिलेक्शन है, 26 का एवरेज है, न्यूजीलैंड के सामने 30 मैच खेले, यानी कि खेलने का बहुत अनुभव। लास्ट मैच में 50 प्लस का स्कोर करके आए। यहाँ पे देख सकते हैं 37 का एवरेज, यानी कि इतने ज्यादा 258 मैच खेलने के बाद 37 का एवरेज, यानी कि आप समझ सकते हैं बहुत तगड़े प्लेयर है, बहुत अच्छे प्लेयर है। लेकिन यार मेरे पास विकेट कीपर सेक्शन में दूसरा ऑप्शन अच्छा है, इसीलिए अभी के लिए मैं मुशफिकुर रहीम को भी अपनी टीम में नहीं ले पा रहा हूं। आप लोग ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना। बात करते हैं महमूदुल्लाह की, 10% सिलेक्शन है। अगर खेलें, देखिए 222 मैच इन्होंने भी खेले, 82 विकेट है, 35 का एवरेज भी है, 8 विकेट है 29 मैचों में, 33 का एवरेज भी है न्यूजीलैंड के सामने। अगर महमूदुल्लाह खेलते हैं तो एक तरीके से खेल सकते हैं, जैसे मैंने कहा तांजीद हसन अगर नहीं खेलते तो टीम महमूदुल्लाह को लाके मेहदी हसन मिराज से ओपनिंग करा सकती है। महमूदुल्लाह अगर खेलते हैं तो ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट हो गए। और एक चीज और भी मैं बता देता हूं, इस पिच पे विकेट गिरेंगे तो जो लोअर ऑर्डर के बैट्समैन है, जैसे 5 नंबर 6 नंबर 7 नंबर, वो परफॉर्मेंस देते हैं, आपको दिखेंगे, ठीक है। 5 नंबर 6 नंबर 7 नंबर ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गए। जैसे आपने देखा कि केएल राहुल ने कितनी तगड़ी परफॉर्मेंस दी थी, वो यहीं पे भी दी, यहीं पे दी थी, ठीक है। ग्लेन मैक्सवेल को अच्छा मौका मिला था लेकिन उन्होंने बेहतर नहीं कर पाया, यानी कि जो 5-6 नंबर के बैटर हैं उनको जल्दी मौका मिल सकता है यहाँ पे 35वें ओवर में, 31वें ओवर में, 25वें ओवर, तो इस तरह से आप ध्यान रखना।
आगे चलते हैं दोस्तों तौहीद हृदय, ये ट्रम्प प्लेयर्स में से रहने वाले हैं क्योंकि दोस्तों ये अच्छे प्लेयर हैं लेकिन रिसेंट में चल नहीं रहे हैं, किसी दिन भी बड़ी परफॉर्मेंस दे सकते हैं, तगड़ी परफॉर्मेंस दे सकते हैं। अब मैं बता चुका हूं 5 नंबर, 6 नंबर, 7 नंबर प्लेयर्स इस पिच पे इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तौहीद हृदय ट्रम्प रहेंगे, ग्रैंड लीग की टीमों में रोटेशन में जरूर रखना, बड़ी इनिंग खेल सकते हैं दोस्तों। अभी 82 रन की इनिंग खेली थी एक एशिया कप में, तो अच्छा कर सकते हैं, आप ध्यान रखना। बाकी श्रीलंका में भी पिच स्लो थी, यहाँ पे 37 का एवरेज है, यहाँ पे 11 का एवरेज है। न्यूजीलैंड के सामने कुछ नहीं किया, अभी रिसेंट में ही खेल के आया है, ठीक है। महेदी हसन, इनकी अगर बात करें तो बिल्कुल भी आप इनको ड्रॉप नहीं कर सकते, और जब पिच चेन्नई की हो तो मैं कहूंगा इनको ड्रॉप नहीं करना है, रखना है अपनी टीम में। पूरे 10 ओवर करेंगे। सामने है डेवन कॉनवे, सामने है टॉम लेथम, सामने है मिचेल सेंटनर, विकेट्स निकाल सकते हैं। मेहदी हसन मिराज भले ना ओवर करे लेकिन ये अपने ओवर्स करते दिखेंगे, बॉलिंग बहुत तगड़ी करते हैं। आपने देखा टीम इंडिया के सामने एशिया कप में कैसे इन स्पिनर्स ने टीम इंडिया को फंसाया था यार, हाथ खुलने के कहीं पे मौका ही नहीं दिया, ठीक है। तो ये आपकी टीम में कंफर्म होने चाहिए, मैं लेके चलूंगा। ग्रैंड लीग में कैप्टन भी वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। 14, 4 विकेट लिए थे लास्ट मैच में। तास्किन अहमद 25% सिलेक्शन है। रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं ठीक ठाक है, 8 मैचों में 8 विकेट है, लगभग न्यूजीलैंड के सामने एक मैच में 1 विकेट ले रहे हैं। अच्छे प्लेयर, ठीक ठाक प्लेयर है, लेकिन मैंने ऑलराउंडर्स ज्यादा टीम में रखे तो मैं बॉलर्स कम रखूंगा। मैं अब यहाँ पे बात क्या कर रहा हूं, मैं एक ही प्लेयर लेके चल रहा हूँ, सिलेक्शन कम है, इनको मैं अभी के लिए नहीं लेके चल रहा हूँ, अपनी टीम में ड्रॉप करके चल रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, कैप्टन भी ट्राई करना। मुस्ताफिजुर रहमान 10% सिलेक्शन रिसेंट में, एक भी विकेट नहीं, यहाँ पे 1 wicket, 2 wicket, 3 wicket, 3 wicket, 14 में 20 विकेट है इनके, बाकी 95 157 विकेट है। अच्छे प्लेयर है, आपकी टीम में होने चाहिए। लेकिन मेरे पास एक दूसरा ऑप्शन अच्छा दिख रहा है जिसकी रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छी है, देखिए वो है शरीफुल इस्लाम। देख सकते हैं यहाँ पे 62% इनका सिलेक्शन है, 2 wicket, 2 wicket, 2 wicket, 1 wicket, 3 wicket, 1 wicket. इतनी तगड़ी इनकी रिसेंट फॉर्म है यार, मैं रिस्क नहीं ले सकता इनको ड्रॉप करने का। एक मैच में 2 विकेट है, 24 में 40 विकेट है, बहुत तगड़े प्लेयर है शरीफुल इस्लाम। मेरी टीम में शरीफुल इस्लाम कंफर्म हो गए, ना कि मुस्ताफिजुर रहमान, ना कि तास्किन अहमद। तो लगभग मैंने कोशिश करी है हर एक प्लेयर को कंफर्म करके आपको बता दिया कौन सा प्लेयर होगा कौन सा प्लेयर नहीं होगा, और आपको उम्मीद है समझ आ गया होगा। अब चलते हैं दोस्तों, बात कर लेते हैं यहाँ पे हम न्यूजीलैंड की प्रोबेबली प्लेइंग 11 को लेकर, जो कि आपको एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में दिख जाएगी। Will young, Devon Conway आपको ओपनिंग करते दिखेंगे। अब दोस्तों केन विलियमसन के बारे में मेरे पास बहुत ज्यादा अपडेट नहीं है, लेकिन उम्मीद है इस मैच में केन विलियमसन खेलेंगे, क्योंकि दोस्तों मैं सुन रहा था पहला मैच मिस करने वाले हैं, उसके बाद दूसरा मैच भी मिस किया, अब हो सकता है पूरी तरह से फिट हो। बाकी मैं इनके बारे में जो अपडेट होगी वो टेलीग्राम पे बता दूंगा। अभी के लिए मैं अपनी टीम में रखना हूं और 3 नंबर पे खेलेंगे। अगर केन विलियमसन नहीं खेलेंगे तो वही पुराना बैटिंग ऑर्डर होगा, रचिन रविंद्र यहाँ पे आ जाएंगे केन विलियमसन की जगह। अगर केन विलियमसन खेलेंगे तो रचिन रविंद्र, इनका बैटिंग ऑर्डर दोस्तों जैसे 7 नंबर पे जाएगा, लेकिन ये प्रमोट कहीं पे भी किए जा सकते हैं, जैसे जल्दी विकेट गिर के शुरुआत में प्रमोट किया जा सकते हैं, तो ये कुछ हो सकता है। बाकी बैटिंग ऑर्डर इनका नीचे रहेगा, ये प्रमोट करे जाएंगे Rachin Ravindra. Daryl Mitchell, Tom Latham, Glenn Phillips, Rachin Ravindra, ठीक है। ये batting order. Trent Boult, Ish Sodhi या जेम नीशम, ईश सोढ़ी खेल सकते हैं क्योंकि अभी रिसेंट में बांग्लादेश के सामने तगड़ी परफॉर्मेंस दी है, 6 विकेट लिए थे, कुछ रन भी किए थे। लॉकी फर्गूसन, मैट हेनरी, ये प्लेइंग 11 हो सकती है एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में यहाँ पे न्यूजीलैंड की तरफ से। अब यार अगर टीम सऊदी भी फिट होते तो उनको भी मौका मिलेगा, वो भी खेलेंगे, लेकिन दोस्तों उनकी भी फिट होने पे कोई हमारे पास न्यूज नहीं है, कंफर्म न्यूज नहीं है। वही केन विलियमसन पे भी कंफर्म न्यूज नहीं, लेकिन दोस्तों जो है वो मैं बता दूं, Matt Henry, Trent Boult power play के ओवर्स करेंगे, शुरुआत में ओवर्स करते दिखेंगे, पिच स्लो है, अगर उनको विकेट ना मिले तो मिचेल सैंटनर पावर प्ले में आ सकते हैं। ये कुछ चीजें ध्यान रखनी है। डेथ में आपको कंफर्म है लॉकी फर्गूसन दिखेंगे, लॉकी फर्गूसन के साथ ट्रेंट बोल्ट, मैट हेनरी, ये आपको डेथ ओवर्स में दिखेंगे। रचिन रविंद्र इनके लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, left arm orthodox bowler Mitchell Santner भी है, left arm orthodox bowler Ravindra Jadeja भी है जो कि 3 विकेट लेके गए हैं इसी पिच पे। Left arm orthodox bowler Shakib Al Hasan भी है, ठीक है। ये सारी चीजें मैं बता देता हूँ, कुछ ना कुछ हेल्प करेंगे आपको टीम बनाने में। डेवन कॉनवे 95% सिलेक्शन रीजन आप यहां से देख सकते हैं, 111, 152 not out, 32। तो यार ये प्लेयर बहुत अच्छा है, देख सकते हैं 52, 75 का एवरेज, बांग्लादेश के सामने 75 का एवरेज। बहुत लोग अपनी टीम में रखेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन बनाएंगे। जी हाँ दोस्तों, मैं भी कंफर्म अपनी टीम के लेके चलूंगा। जो स्ट्रक्चर में एक विकेट कीपर दिख रहा था तो वो डेवन कॉनवे ही थे, अब आपके समझ आ गया है, ठीक है। बाकी हाँ, ग्रैंड लीग की टीमों में ड्रॉप करने का रिस्क जरूर ले सकते हैं, सामने ऑफ स्पिनर यार बहुत ज्यादा है, लेकिन दोस्तों ये ऑफ स्पिन पे आउट नहीं होते हैं, ठीक है, ये भी चीज है। लेकिन सामने ऑफ स्पिनर है, आउट कर सकते हैं, जैसे मेहदी हसन मिराज है, महेदी हसन है, ठीक है। Will young इनका देख सकते हैं 70% सिलेक्शन है। 70% सिलेक्शन होने का रीजन यहां से आप देख सकते हैं, लास्ट मैच में 70 रन करके 58 रन, ये भी बांग्लादेश के अगेंस्ट ही, 35 का एवरेज बांग्लादेश का एवरेज, 42 का एवरेज। Will young अच्छे प्लेयर है, ऐसे प्लेयर है जो आराम से मतलब गेंद को रोक के भी खेल सकते हैं, कोई जरूरी नहीं हिटिंग, जिस समय जरूरत होती है हिटिंग की तो चौका छक्का भी लगा सकते हैं। अच्छे प्लेयर है, बेहतरीन प्लेयर है। टीम फिन एलन की जगह will young को लेके आई है और ये ठीक ठाक प्लेयर है, तो आप अपनी टीम में रख सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं एक बड़ा रिस्क ले रहा हूं, मैं इनको भी अपनी टीम से अभी के लिए ड्रॉप कर रहा हूं। मैं अपनी टीम में will young को नहीं लेके चल रहा हूं, ये रिस्क हो सकता है, लेकिन दोस्तों मैं ड्रॉप करके चल रहा हूं। दोस्तों केन विलियमसन खेलेंगे तो कंफर्म होंगे, मैं नहीं इनको ड्रॉप करूंगा।
ये हमारी टीम में खेलेंगे तो कंफर्म होंगे। केन विलियमसन को मैं अपनी टीम में कंफर्म लेके चल रहा हूं। अभी के लिए दोस्तों इनका सिलेक्शन हम बता ही नहीं सकते, जब खेलेंगे तब इनका सिलेक्शन होगा, 50-60% होगा, ज्यादा ही होगा। बाकी इनकी रिसेंट इनिंग देख सकते हैं, 52 का एवरेज है, यहाँ पर 48 का एवरेज। अगर केन विलियमसन खेलेंगे तो हमारी टीम में कंफर्म होंगे, ये चीज ध्यान रखना आप, ठीक है। फिर किस प्लेयर को ड्रॉप करूंगा, अभी जो मेरी टीम बनाई उसमें मैं बता दूंगा, हर एक चीज आपको कंफर्म कर दूंगा कि कैसी टीम होगी, किस प्लेयर को लेना है आपको, हर एक चीज आपका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। डेरिल मिचेल, ये प्लेयर बहुत बेहतर है, इसको भी ड्रॉप नहीं करूंगा, अपनी टीम में कंफर्म रखूंगा। ये एक ट्रम्प प्लेयर है, ये हमेशा परफॉर्मेंस देता दिखेगा, बहुत ज्यादा कंसिस्टेंट है। डेरिल मिचेल अभी बॉलिंग नहीं कर रहे, किसी मैच में बॉलिंग भी करने आ सकते हैं, विकेट्स देके जा सकते हैं, तो ग्रैंड लीग में कैप्टन भी बना सकते हैं। अगर जल्दी मान लीजिए जब भी जैसे विलियम डेवन कॉनवे जल्दी आउट होंगे तो डेरिल मिचेल की तगड़ी बड़ी परफॉर्मेंस आती दिखेगी। जी हाँ दोस्तों, बहुत ज्यादा कंसिस्टेंट है, 100 not out है, यहाँ पे 13 विकेट्स भी है, 46 का एवरेज है, 4 नंबर पे खेल रहे हैं। यार मैं लेके चलूंगा डेरिल मिचेल को। टॉम लैथम 37% सिलेक्शन है, बहुत तगड़े प्लेयर है टॉम लैथम, लेकिन दोस्तों इस मैच में मैं अपनी टीम में नहीं लेके चल रहा हूं, क्योंकि आपको मैंने बता दिया मैं सिर्फ और सिर्फ डेवन कॉनवे को अपनी टीम में एक ही विकेट कीपर लेके चल रहा हूं। बाकी टॉम लैथम अच्छे प्लेयर है, ग्रैंड लीग के लिए बेहतर है। मान लीजिए बांग्लादेश सॉरी न्यूजीलैंड का टॉप ऑर्डर अगर जल्दी आउट होता है तो कहीं ना कहीं ये बड़ी इनिंग खेल सकते हैं, ऐसे प्लेयर हैं। इसके बाद दोस्तों एक प्लेयर मुझे ग्लेन फिलिप्स दिख रहा है, अब यहाँ पे मैं रिस्क ले रहा हूं यार, मैं ग्लेन फिलिप्स को ले रहा हूं। रीजन मैं साफ बताया दे रहा हूं, ग्लेन फिलिप्स को इसलिए ले रहा हूं क्योंकि इनके पास ऑफ ब्रेक बॉलर नहीं है। सामने तानजीद हसन लेफ्ट हैंडर है, शाकिब अल हसन लेफ्ट हैंडर है, नजमुल हसन शांटो लेफ्ट हैंडर है, तो मतलब इतने लेफ्ट हैंडर आपको टॉप ऑर्डर में ही दिख रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये जो है बॉलिंग लेके आ सकते हैं और बॉलिंग लेके आ सकते हैं। फिर दोस्तों जब कोई बॉलर बॉलिंग करता है सामने, चाहे लेफ्ट हैंडर हो राइट हैंडर हो, गेंद स्पिन होती है तो किसी को भी आउट कर सकता है, ठीक है। तो इस तरह से थोड़े चांसेस हैं ग्लेन फिलिप्स को जो है अपनी टीम में मैक्सिमम पॉइंट देने के, इसीलिए मैं रिस्क लेके ग्लेन फिलिप्स को ले रहा हूं अपनी टीम में। क्यों ले रहा हूं आपको सारी चीजें बता दी। बाकी 8 विकेट भी है, 22 मैचों में 32 यहाँ पे देख सकते हैं, लगभग 2-3 ओवर 4 ओवर कर ही जाते हैं। अगर दोस्तों हेल्प रही पिच को है इस पिच से तो ज्यादा ओवर मानी कि 10 ओवर भी करते दिख सकते हैं, ऐसा नहीं है यार। ये तो कंफर्म हो गया। रचिन रविंद्र को तो कोई नहीं ड्रॉप करेगा, मैं भी नहीं ड्रॉप करके चल रहा हूँ। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कर रहे हैं, पूरी बॉलिंग करेंगे भी। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के बारे में मैंने आपको बताया ही है। बाकी 3 नंबर पे बैटिंग कर रहे हैं, केन विलियमसन आ जाते हैं, फिर भी दोस्तों कहीं ना कहीं 5 या 4 नंबर पे कहीं ना कहीं बैटिंग करेंगे ही, तो बैटिंग से बहुत अच्छा कर रहे हैं, टीम प्रमोट करेगी, इनको कहीं पे भी खिला सकती है। एक चीज यहाँ से देख सकते हैं, हर एक चीज बेहतर कर रहे हैं। तो रचिन रविंद्र कंफर्म टीम में होंगे, टीम के वाइस कैप्टन भी हो सकते हैं। शाकिब अल हसन, रचिन रविंद्र, इन्हीं में से कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेशन होगा मेरा।
आगे चलते हैं मिचेल सेंटनर, यार देख सकते हैं पंजा खोल दिया इन्होंने, बहुत तगड़ी यार बॉलिंग करी, किसी को मतलब हर एक बॉलर बॉलिंग लेके आ रहा था, विकेट नहीं लेके जा रहा था। मिचेल सेंटनर आ रहे थे, विकेट लेके जा रहे थे, सब 2-2 3-3 4-4 ओवर का स्पेल करके गए, विकेट नहीं मिला, मिचेल सेंटनर आया विकेट लेके गए। तो मिचेल सेंटनर एक ऐसे बॉलर है जो कहीं पे भी विकेट निकाल सकते हैं, और ये चेन्नई की टीम से भी खेले आईपीएल में, तो यहाँ पे खेलने का अनुभव भी है। मैं कहता हूँ मिचेल सेंटनर को जो है 98 विकेट है इनको 96 मैचों में, बाकी हर एक चीज है कंफर्म टीम में होंगे। जी हाँ, इनको मैं ड्रॉप नहीं करूंगा। इस जोड़ी अगर खेलते हैं ग्रैंड लीग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। अभी रिसेंट 6 विकेट निकाले थे बांग्लादेश के अगेंस्ट ही इन्होंने। अगर खेलते हैं जीएल में कैप्टन जरूर ट्राई कर लेना, बेहतर कर सकते हैं। मैं इनकी ये वो बता दिया, ये 6 विकेट, ये देखिए जो इनिंग दिख रही है 35 प्लस 6 विकेट, ये अभी रिसेंट ढाका की पिच पे बांग्लादेश के अगेंस्ट ही है इस जोड़ी की, ठीक है। तो इस चीज को थोड़ा ध्यान में रखेंगे जब आप टीम बनाने के लिए जाएंगे इस जोड़ी को भी। बाकी मैट हेनरी कंफर्म लेके चलूंगा, 81% सिलेक्शन है, 2 मैचों में 6 विकेट लेके आ रहे हैं, अच्छी फॉर्म चल रही है, 8 में 15 है, बांग्लादेश के सामने 70 में 136 है। भले ही दोस्तों यहाँ पे लॉकी फर्गूसन की फॉर्म नहीं है, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए लॉकी फर्गूसन इंपॉर्टेंट है। ये कभी भी 4 5 6 विकेट ऐसे यानी कि बंडल्स में विकेट लेके जाते हैं, तो ग्रैंड लीग में कैप्टन बना देना। बाकी अभी के लिए मैं सेफ टीम में नहीं लेके चल रहा हूँ लॉकी फर्गूसन को भी। बात करते हैं दोस्तों ट्रेंट बोल्ट की। अभी दोस्तों इन पे फोकस हट गया है, क्योंकि दोस्तों 1 विकेट 0 विकेट, और अभी रिसेंट जो बांग्लादेश के सामने मैच खेले उसमें भी इन्होंने जो अच्छा नहीं कर पाए, लेकिन फिर भी 14 मैचों में 20 विकेट है, यानी कि दोस्तों ये अच्छा करते हैं बांग्लादेश के सामने, अभी रिसेंट में अच्छा नहीं कर पा रहे, फॉर्म अच्छी नहीं। तो ये ट्रेंट बोल्ट ग्रैंड लीग के कैप्टन के एक बेहतरीन ऑप्शन है। क्यों है? क्योंकि 51% सिलेक्शन है, ज्यादा लोग मैट हेनरी, शोएब इस्लाम वगैरह वगैरह दूसरे बॉलर्स के साथ जा रहे हैं, लेकिन ट्रेंट बोल्ट कभी भी 3 विकेट 4 विकेट 5 विकेट जो है 5 विकेट का पंजा अपना खोल सकते हैं। तो कैप्टन इनको जरूर ट्राई कर लेना ग्रैंड लीग में। बाकी सेफ टीम में रहेंगे, ड्रॉप नहीं करूंगा मैं अपनी टीम में, क्योंकि दोस्तों जब टूर्नामेंट स्टार्ट हो रहा था 88 या 90% सिलेक्शन था इनका, क्योंकि बढ़िया प्लेयर है। अभी दोस्तों अच्छा नहीं कर पा रहे इसीलिए सिलेक्शन कम हुआ है, लेकिन किसी भी मैच में ट्रेंट बोल्ट का धमाका हो सकता है 5 या 6 विकेट या 4 विकेट का, आप लोग ध्यान रखेंगे इस चीज को, ठीक है। सारे प्लेयर्स लगभग कंफर्म कर दिए होंगे कौन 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 से प्लेयर हमारी टीम में रहेंगे। अब दोस्तों जो हमारी टीम के ट्रम्प प्लेयर्स हो सकते हैं, ट्रम्प प्लेयर्स का मतलब कुछ लो सिलेक्शन वाले प्लेयर्स हैं जो लोग ड्रॉप कर रहे हैं लेकिन वो परफॉर्मेंस दे सकते हैं। सबसे पहले नाम ग्लेन फिलिप्स का रखा हूं, ग्लेन फिलिप्स के बारे में बहुत सारी चीज बता भी दिया हूं। ईशोड़ी का रखा हूं, ईशोड़ी के बारे में भी सच बता दिया हूं। ट्रेंट बोल्ट के बारे में अभी आपको बता दिया। मेहदी हसन रीजन बता दिया, मेहदी हसन अच्छा कर सकते हैं। हिरुडाय रीजन एक 6 नंबर या 7 नंबर पे खेलेंगे, कई बार 6 नंबर 7 नंबर के जो बैटर होते हैं यहाँ पे बहुत बड़ा स्कोर यानी कि 80 90 100 का स्कोर कर जाते हैं अगर 25 में 26 में या 20 में ओवर में बैटिंग मिल जाती है। तो ये कुछ ट्रम्प प्लेयर्स हैं जिनको अगर आप टीम बनाने के लिए जाएंगे तो थोड़ा फोकस रखेंगे कि हाँ भाई ने इन प्लेयर्स के बारे में बताया था तो इन पे अलग से थोड़ा ध्यान रखेंगे, ठीक है। जो प्लेयर्स यहाँ पे ट्रम्प प्लेयर्स के रूप में लिखे हुए हैं, कुछ लो सिलेक्शन वाले प्लेयर्स। अब हमने जो टीम बना के रखी हुई अपनी बेस्ट फैंटेसी टीम, वो आप यहां से देख सकते हैं।
टीम में दोस्तों देख सकते हैं Shakib Al Hasan captain, Rachin Ravindra vice captain. जो स्ट्रक्चर मैंने बताया उसी पे टीम है। ग्लेन फिलिप्स, डैरिल मिचेल। एक यहाँ पे दोस्तों आपको मैं यहीं पे बता दूं, अगर Kane Williamson खेलेंगे तो मेरी टीम में ग्लेन फिलिप्स नहीं होंगे, फिर मेरी टीम में यहाँ पे Kane Williamson होंगे। स्ट्रक्चर जो है वो सेम रहेगा, Kane Williamson खेलने के चांसेस भी है, खेलेंगे तो यहाँ पे Kane Williamson होंगे ग्लेन फिलिप्स की जगह, ये चीज ध्यान रखना। बाकी Devon Conway, Shakib Al Hasan, Rachin Ravindra, Mitchell Santner, Mehidy Hasan, Miraz और Trent Boult, Matt Henry, Shoriful Islam, ये हमने पूरे प्लेयर्स आपको बताया हमारी टीम में हो सकते हैं, ये हमारी सेफ टीम हो सकती है। बाकी दोस्तों जो प्लेइंग 11 के बाद मैं टीम में चेंजेस करूंगा, जो मेरी फाइनल स्मॉल लीग की टीम होगी वो आपको Telegram Channel पे मिल जाएगी। अगर नहीं ज्वाइन किया अभी भी आपने तो आपके पास मौका है, लिंक डिस्क्रिप्शन में सभी लोग जाके ज्वाइन कर लो। अब दोस्तों ग्रैंड लीग के बारे में कुछ चीजें मैं यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए पहली टीम मैंने बनाई, ग्लेन फिलिप्स को ही कैप्टन कर दिया। मैंने कहा कि ग्लेन फिलिप्स विकेट्स लेके जा सकते हैं, इनको 2-3-4 ओवर मिलते हैं, उसमें मान लीजिए 3 विकेट्स ले लिए तो ये कैप्टन है। वाइस कैप्टन ट्रेंट बोल्ट, ये भी 3-4 विकेट ले सकते हैं। तो बहुत कम लोगों का फोकस जो है ट्रेंट बोल्ट और ग्लेन फिलिप्स पे है, लेकिन ट्रेंट बोल्ट ग्लेन फिलिप्स दोनों परफॉर्मेंस दे सकते हैं इस मैच में। इसीलिए मैंने क्या किया, दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन बना के एक बेहतर बेस्ट टीम ग्रैंड लीग की ट्राई कर ली है। लो सिलेक्शन वाले देखिए ये पांचों प्लेयर्स परफॉर्मेंस देने के चांसेस है, लगभग टीमों में फिक्स रखना है। डेरिल मिचेल, Kane Williamson है, मुशफिकुर रहीम बड़ा प्लेयर जो ड्रॉप किया वो डेवन कॉनवे हमने ड्रॉप किया, जी हाँ दोस्तों। बाकी यहाँ से आप देख सकते हैं शरीफुल इस्लाम हमारी टीम में नहीं, तो हमने अच्छे और लो सिलेक्शन प्लेयर को हमने कैप्टन कर दिया, वाइस कैप्टन भी लो सिलेक्शन प्लेयर को, बेहतर टीम है। अगली जो ग्रैंड लीग की टीम है वो भी आप देख सकते हैं। अगर मान लीजिए न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग करे, हो सकता है बांग्लादेश 140, 150 या 180 तक ऑल आउट हो जाए। अगर ऑल आउट होगी तो ये हमारे पास 5 बॉलर्स हैं जो विकेट्स लेते दिखेंगे। अगर तौहीद हृदय, मुशफिकुर रहीम स्कोर करते हैं तो हमारी टीम एक तरफा रैंक कर जाएगी। फिर उस स्कोर को चेंज करते हुए अगर डेवन कॉनवे विलियम के बीच बड़ी साझेदारी हो जाती है, जी हाँ दोस्तों, दोनों प्लेयर्स के बीच मान लीजिए उस स्कोर को टॉप ऑर्डर से ही चेंज कर लेते हैं, चेंज कर सकते हैं ये प्लेयर्स। तो ये टीम हमने इस तरह से बनाया। अगर न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग बाद में बैटिंग करे तो आप ट्राई कर लेना, कॉम्बिनेशन बेस्ट हो सकता है, बेहतर हो सकता है, रैंक करने वाला हो सकता है, आपको ग्रैंड लीग विन करा सकता है, ठीक है। बाकी मेरी जो फाइनल ग्रैंड लीग की टीम्स होगी जितनी भी मैं बनाऊंगा 6 7 8 10 15, उसमें से 1 2 3 4 जो मुझे बेस्ट लगती है मैं अपने Telegram Channel पे जरूर डाल देता हूँ आप लोगों के लिए, उसमें चेंजेस करके आप लोग खेल लेते हैं। तो सभी लोग Telegram Channel से जाके जुड़ जाओ। और आपको वीडियो अच्छी लगी, पसंद आई, सभी लोग क्या करो, वीडियो को लाइक कर दो। जो लोग चैनल पे पहली बार आए, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लगातार वीडियोस देख रहे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर लीजिए। बाकी दोस्तों मैं बताया था गिवअवे के लिए आपको सिर्फ एक कमेंट करनी है, बेस्ट बेहतर कमेंट करनी है, आपकी कमेंट सेलेक्ट हो सकती है अगर आपने पूरा वीडियो देखा है, लाइक भी किया है, और अपने दोस्तों के साथ आप शेयर भी कर सकते हैं इस वीडियो को। अगर आपको वीडियो पसंद आए, अच्छी लगी है, मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं, अपने भाई को सपोर्ट करना चाहते हैं, जी हाँ दोस्तों, तो वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं। बाकी दोस्तों जिसने भी अभी तक स्पोर्ट्स बाजी ऐप को डाउनलोड नहीं किया, यहाँ पे डिपॉजिट पे कोई जीएसटी नहीं, 30 लाख का लीडर बोर्ड है, फ्री में पहले डिपॉजिट पे फ्री लीग खेल सकते हैं, बहुत सारे फायदे हैं। यहाँ पे स्टैट्स फ्रेंड्स है, जहाँ पे सिर्फ आप ट्रू फॉल्स में जवाब दे कमा सकते हैं। तो सभी लोग जाके स्पोर्ट्सबाजी ऐप को भी डाउनलोड करना। चलते हैं दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।